AjitPawar ने इस्तीफा दे दिया है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, डिप्टी सीएम पद से AjitPawar ने इस्तीफा दे दिया है, जिसको लेकर कई वक्त से कयास यहां पर लग रहे थे सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद से कि किसी भी वक्त AjitPawar डिप्टी सीएम पद से इस्तीफा दे सकते हैं। तो बड़ी खबर आपको बता दें, डिप्टी सीएम पद से AjitPawar ने इस्तीफा दे दिया है। तो इस वक्त की बड़ी खबर मिल रही है, जहां पर लगातार AjitPawar को मनाने की कोशिश एनसीपी के नेता कर रहे थे। उसी बीच ये बड़ी खबर, जहां सूत्रों से हवाले खबर अब तक ये मिल रही थी कि AjitPawar शायद इस्तीफा दे सकते हैं, लेकिन फिलहाल ये पक्की खबर जहां पर AjitPawar ने सीएम पद से, डिप्टी सीएम पद से इस्तीफा दे दिया है। तो कल बीजेपी को जहां पर बहुमत साबित करना है, FloorTest साबित करना है शाम 5 बजे, तो वहीं इस बीच डिप्टी सीएम पद से AjitPawar ने इस्तीफा दे दिया है। तो कई दिनों से AjitPawar को मनाने की कोशिश की जा रही है और इस तरह के कयास इसलिए भी यहां पर लगाए जा रहे थे क्योंकि अब तक उन्होंने डिप्टी सीएम के तौर पर अपना पद ग्रहण नहीं किया था। आज 26/11 को लेकर शहीदों को श्रद्धांजलि दी जानी थी, उस कार्यक्रम में भी वो शामिल नहीं हुए। इसके साथ ही देवेंद्र फडणवीस के घर पर एक बैठक थी, उसमें भी शामिल ना होना कहीं ना कहीं ये साफ बतला रहा था कि ये तमाम जो चीजें बनकर सामने निकल रही हैं उस बीच शायद हो सके कि AjitPawar अपना इस्तीफा दे दे। और फिलहाल ये खबर जहां पर डिप्टी सीएम के पद से AjitPawar ने इस्तीफा दे दिया है। तो कल FloorTest से पहले ही AjitPawar का इस्तीफा सामने आ गया है। देवेंद्र फडणवीस के साथ डिप्टी सीएम के तौर पर उन्होंने शपथ ली थी।